Class 9th की exercise 7.1 की बात कर रहा हूँ। थोड़ा सा इंटरेस्ट कम इसलिए भी आ रहा है क्योंकि कुछ रिस्पॉन्स आता है नहीं बच्चों का कि कोई क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। एक या दो बच्चे ही ऐसे हैं जो काम करके भेज रहे हैं। कोई क्वेश्चन नहीं कराएँ तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, करा दे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो मैं 7.1 करा रहा हूँ। हालांकि इसके लिए ज़रूरी होता है कि इसकी थ्योरम्स को अच्छे से पढ़ें, लेकिन आप लोगों को तो कोई फ़र्क पड़ ही नहीं रहा है, पढ़ना है नहीं पढ़ना है। ठीक है, फिर भी चलो हम 7.1 करने वाले हैं। तो देखिए ये क्वेश्चन हमारा ध्यान से पढ़ लिया होगा आपने, चलो ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये है exercise 7.1 class 9th first question. ये क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है हमको, ठीक। हालांकि ये स्केल से बनाना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा मेरा टाइम जाता है। वैसे maths में कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ता भी नहीं है, आप बना दो कैसे भी, बिना स्केल के भी बना दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जहाँ पे वो ज़्यादा, जहाँ पे ज़रूरत होती है एंगल वेंगल ड्रॉ करने की, वहाँ पे कोई मायने रखता वरना नहीं रखता। ठीक है, तो एक क्वाड्रिलेटरल है और यहाँ पे हमको क्या चीज़ गिवन है कि ए सी जो है वो ए डी के इक्वल है और ए बी जो है वो क्या करता है, बाइसेक्ट करता है एंगल ए को। ए बी एंगल ए को यहाँ पे क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। अच्छा, हमको करना क्या है प्रूफ। जब भी इन क्वेश्चनों में मैं करूँगा प्रूफ, तो प्रूफ के लिए मेरी खास बात होती है कि मैं बॉक्स बनाता हूँ, A B C equal and congruent, equal and congruent, equal and similar होता है वैसे ही, इसे कॉन्ग्रेंट बोलते हैं। ठीक है, ओके। तो एक बात ध्यान रखेंगे, तो यहाँ की बात करते हैं पहले बाइसेक्ट। बाइसेक्ट का मतलब है ये वाली एंगल और ये वाला एंगल इन्होंने इक्वल कर दिया। तो एक आपको लिखना आना चाहिए, इस वाले एंगल का नाम क्या लिखेंगे, एंगल डी ए बी। ध्यान रखना डी ए बी, इसको लिख सकते थे बी ए डी। जो एंगल हमें लिखना होता है वो बीच में होता है, ध्यान रखें, ओके। और C A B, angle C A B, ये चीज़ हमको यहाँ पे इक्वल करके दी हुई है। अब बात करते हैं इन्होंने हमको क्या पूछा है, जो पूछा है उसके हिसाब से काम करते हैं। एक तो हमको ए बी सी और ट्रायंगल दोनों में A B C, A B C, A B C और ए बी डी, सॉरी यहाँ पे डी है, मैं कह रहा ये कैसे प्रूफ हो सकता है, तो ए बी डी, ठीक है। तो अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि इनके लिए केवल तीन चीज़ें बराबर करनी होती हैं और ये रूल है, ये रूल है। अब रूल आपने पढ़े नहीं है, मैंने पढ़ाई भी नहीं है, क्या आज मैं थोड़ा शुरू करता हूँ फिर वापस से रूल पे जाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए बी सी और ए बी डी में, ए बी सी और ए बी डी, ये दो ट्रायंगल में हमको बराबर करना है। तो देखिए सबसे पहली बात की जो ए बी सी है इसमें जो हमारा एंगल है कौन सा, C A B, A B C में जो हमारा एंगल है ये वाला, वो इस वाले एंगल के बराबर है, तो मैंने ये एंगल का नाम इन्होंने यहाँ पे लिख दिया है। वैसे तीर लगा के आप लिख सकते हो कि ये एक एंगल है, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा क्वेश्चन में आसानी हो। उसके बाद देखिए इसमें जो ए बी साइड है, ए बी, वो इस ट्रायंगल को बनाने के लिए भी यूज़ हो रही है और इसको ट्रायंगल के लिए बनाने के लिए भी यूज़ हो रही है, यानी वो क्या है, एक तरीके की कॉमन लाइन है, ठीक है। दो चीज़ें तो हमारी पूरी हो गई हैं, हमको चाहिए कौन सी, तीन चीज़ें। तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, एक चीज़ हमको दी हुई है इसमें ए सी ए डी के बराबर है। इसके अकॉर्डिंग जो ए सी है, वैसे इसको क्या लिखेंगे, साइड, ध्यान रखना लिखते चलना साइड में, ये साइड ही तो है, और ए सी जो है किसके इक्वल है, ए डी के, ये भी क्या है हमारी साइड है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि यहाँ पे लिखते हैं इस तरीके से, therefore triangle A B C equal and congruent triangle A B D में ध्यान दो बेटा, ये पूरा कॉन्ग्रेंट कहते हैं इसको, उससे निकल जाता है। तो हम लिख सकते हैं कौन सा रूल लग गया, देखो ये है ए माने एंगल, एस मतलब साइड, एस मतलब साइड, तो एक रूल होता है S A S, side angle side. तो रूल कौन सा लगा, एस ए एस, कौन सा रूल है, एस ए एस। बात समझ में आई। तो इससे हम कह सकते हैं कि ये वाली जो ट्राइंगल है एक दूसरे के कॉन्ग्रेंट है, और यहाँ पे बाई सी पी सी टी जरूर लिखना, सी पी सी टी, ठीक, ओके। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। हालांकि इस क्वेश्चन में एक शब्द लिखा हुआ है, what can you say about B C and B D. B C और बी डी के बारे में आप क्या कहना चाहो। देखिए जब कोई चीज़ कॉन्ग्रेंट है तो मैं आपको बता दूं वो वाली चीज़ भी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी बाई सी पी सी टी के बारे में, ठीक है। तो ये इस तरीके का क्वेश्चन था, आपको समझ में आया होगा। Okay bye.